हेलो फ्रेंड्स, Denil Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेवाड़ इतिहास के टॉप 50 प्रश्न आज हम देखने वाले हैं। मेवाड़ का इतिहास मैं आपको कंप्लीट करवा चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा तो उसको अच्छे से देखें। आज मेवाड़ इतिहास के टॉप 50 प्रश्न देखेंगे, साथ साथ एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा। आप राजस्थान के किसी भी एग्जाम में चले जाना, मेवाड़ इतिहास के लगभग सारे क्वेश्चन आपको यहीं से मिलेंगे। अच्छे से देखना, अच्छे से सुनना और अच्छे से इनको याद करना। साथ ही दोस्तों, आप Denil Classes की ऐप से संपूर्ण राजस्थान जीके टेस्ट सीरीज दे सकते हैं। आज 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस पर रात को 12 बजे तक अगर आप ये टेस्ट सीरीज खरीदते हैं तो आपको यहाँ पर डिस्काउंट भी मिलेगा। केवल 150 रुपीज़ में आप इसे परचेज कर सकते हैं। आज रात को 12 बजे तक ये ऑफर है। संपूर्ण राजस्थान जीके टेस्ट सीरीज, जहां हर सुबह 9 बजे लाइव टेस्ट चलता है, टेस्ट सेव भी रहता है, आप बाद में भी टेस्ट दे सकते हैं। साथ ही आपको टेस्ट की पीडीएफ भी मिलती है, जहां पे संपूर्ण राजस्थान जीके आपके कवर हो जाता है। तो आज का ऑफर है, आज ही आप इसे परचेज करें, ऑफर का फ़ायदा उठाएं। राजस्थान हाई कोर्ट ग्रुप डी एलडीसी सभी टेस्ट में आज ऑफर चलाए गए हैं, जल्द से जल्द परचेज करें, ऑफर का फ़ायदा उठाएं। तो चलिए दोस्तों, मेवाड़ इतिहास के टॉप 50 प्रश्न हम देख लेते हैं। पहला प्रश्न है हमारे पास, मेवाड़ के किस महाराणा ने सहेलियों की बाड़ी एवं वैद्यनाथ मंदिर का निर्माण करवाया? मेवाड़ के किस महाराणा ने सहेलियों की बाड़ी, जो कहाँ है, उदयपुर में स्थित है। वैद्यनाथ मंदिर, वैद्यनाथ मंदिर कहाँ है, उदयपुर में स्थित है, जिसकी प्रशस्ति को वैद्यनाथ प्रशस्ति कहा जाता है, जिसके रचयिता रूप भट्ट हैं। इनका निर्माण किसने करवाया था? तो इनका निर्माण महाराणा संग्राम सिंह द्वितीय ने करवाया था। इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में रिपीटेड हुआ है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है। उत्तर सही हो जाएगा महाराणा संग्राम सिंह द्वितीय। अगला प्रश्न है, इल्तुतमिश व जैत्र सिंह के मध्य कौन सा युद्ध लड़ा गया था? इल्तुतमिश व जैत्र सिंह के मध्य 1227 में एक युद्ध हुआ था। इस युद्ध का वर्णन जयसिंह सूरी ने अपनी पुस्तक हमीर मद मर्दन में भी किया था। हम बात करें भूताला के युद्ध की, भूताला का युद्ध 1227 में हुआ था। इस युद्ध का वर्णन जयसिंह सूरी ने अपनी पुस्तक हमीर मद मर्दन में किया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार रिपीट हुआ है, आपको ध्यान रखना है। उत्तर द हो जाएगा। अगला है, वह कौन सा मेवाड़ का मशहूर शासक था जिसने अचलगढ़ दुर्ग की मरम्मत करवाई थी? काफ़ी बार एग्जाम में प्रश्न आया है, अभी हाल ही में एक एग्जाम हुआ था उसमें भी ये पूछा गया है, मैंने भी आपको काफ़ी बार करवाया है, इंपॉर्टेंट है, बार बार रिपीट होता है। अचलगढ़ दुर्ग जिसका निर्माण परमारों ने करवाया था, मरम्मत महाराणा कुंभा ने करवाई थी। अचलगढ़ दुर्ग और बसंतगढ़ दुर्ग दोनों ही सिरोही में स्थित हैं, आपको ध्यान रखना है। उत्तर सही हो जाएगा महाराणा कुंभा।
अगला है, नाथ द्वारा में स्थित श्रीनाथ जी के मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? श्रीनाथ जी का मंदिर कहाँ है? सिहाड़, नाथ द्वारा राजसमंद में है। अभी मैंने महाराणा राज सिंह जब करवाया था तब आपको अच्छे से करवाया था, तो इसका निर्माण महाराणा राज सिंह ने करवाया था। अगला है, महाराणा राज सिंह ने वीर दुर्गादास राठौड़ को कहाँ की जागीरी देकर शरण दी थी? वीर दुर्गादास राठौड़ मारवाड़ के शासक है अजीत सिंह, उनकी रक्षा करते हैं, औरंगजेब से भी उनको छुड़वाते हैं। अंत में मेवाड़ के शासक राज सिंह इन्हें शरण देते हैं और केलवा की जागीरी देते हैं, केलवा की जागीरी देते हैं। उत्तर ए हो जाएगा। अगला है, खानवा के युद्ध के बाद बाबर द्वारा माफ किया गया कर कौन सा था? खानवा का युद्ध 17 मार्च 1527, रूपवास तहसील भरतपुर, गंभीर नदी के किनारे। बाबर ने कौन सा कर माफ किया था? तो बाबर ने यहाँ तमगा कर माफ किया था। कौन सा कर? तमगा कर। उत्तर ब हो जाएगा। अगला है, कहाँ की राजकुमारी चारुमती से राज सिंह का विवाह हुआ था? चारुमती कहाँ की राजकुमारी थी, जो कि रूप सिंह की पुत्री भी थी, आपको ध्यान रखना है। तो ये किशनगढ़ की राजकुमारी थी। औरंगजेब के खिलाफ जाकर राज सिंह ने इनसे विवाह किया था, क्योंकि ये वैष्णव धर्म की अनुयायी थी, किसी हिंदू शासक से शादी करना चाहती थी। उत्तर से हो जाएगा। अगला है, महाराणा प्रताप की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? महाराणा प्रताप की मृत्यु 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे को हुई थी। 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे। राजस्थान की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? शेर है। ऊंचाई कितनी है? पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर। तो इस तरह से आपको इसको ध्यान रखना है। तो इनकी मृत्यु चावंड में हुई थी। उत्तर से हो जाएगा चावंड। अगला प्रश्न है, खानवा के युद्ध में घायल राणा सांगा का स्थान किसने ग्रहण किया था? जब महाराणा सांगा खानवा के युद्ध में घायल हो जाते हैं तो इनका स्थान किसने लिया था? इस इनका स्थान झाला अज्जा ने लिया था। राजचिन्हों को धारण झाला अज्जा ने किया था। हल्दी घाटी के युद्ध का झाला बीदा था। तो अज्जा को आप ऐसे याद रखना, बीदा को बी से याद रखना, क्योंकि पहले सांगा आए तो अज्जा, बाद में महाराणा प्रताप आए तो बीदा, इस तरह से ध्यान रखना आप। तो उत्तर इसका स हो जाएगा झाला अज्जा। अगला है, निम्न में से कौन से मंदिर का निर्माण महाराणा राज सिंह द्वारा नहीं करवाया गया था? द्वारिकाधीश मंदिर कांकरोली राजसमंद में है, इसका निर्माण महाराणा राज सिंह ने करवाया था। अंबा माता मंदिर उदयपुर में है, इसका भी करवाया था। श्रीनाथ जी का मंदिर जो कि नाथ द्वारा राजसमंद में है, इसका निर्माण भी करवाया था। वेदनाथ मंदिर, वेदनाथ मंदिर का निर्माण संग्राम सिंह द्वितीय ने करवाया था। सहेलियों की बाड़ी वेदनाथ मंदिर, संग्राम सिंह द्वितीय। तो उत्तर द हो जाएगा।
अगला है, हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, अच्छे से सुनना, ध्यान से सुनना। हुरडा सम्मेलन का आयोजन सवाई जयसिंह ने करवाया था। इसकी रूपरेखा संग्राम सिंह द्वितीय ने तैयार की थी। अध्यक्षता किसने की थी? मेवाड़ के महाराणा जगत सिंह सेकंड ने इस सम्मेलन की अध्यक्षता की थी। हुडा सम्मेलन 17 जुलाई 1734 भीलवाड़ा में हुआ था। उत्तर सही हो जाएगा। अगला है, मोकल ने 1428 ईस्वी में नागौर के फिरोज खां को कौन से युद्ध में पराजित किया था? 1428 में किस युद्ध में पराजित किया था फिरोज खां को? तो रामपुर के युद्ध में पराजित किया था। उत्तर ए हो जाएगा। अगला है, मेवाड़ के किस महाराणा ने सभी सरदारों की दो श्रेणियां 16 व 32 बनाई एवं उनकी जागीरों का निर्धारण किया था? इन्होंने दो श्रेणियां बना दी थी, एक 16 की श्रेणी, एक 32 की श्रेणी, और उनकी जो जागीरें थी उनका निर्धारण कर दिया था कि ये आपकी जागीरें हैं। हम बात कर रहे हैं मेवाड़ के महाराणा अमर सिंह द्वितीय के बारे में। अमर सिंह सेकंड है, ये फर्स्ट नहीं है। फर्स्ट तो महाराणा प्रताप के पुत्र थे, ये अमर सिंह द्वितीय है, आपको ध्यान रखना है। उत्तर ब हो जाएगा। अगला है, राणा हमीर को वीर राजा देने का प्रमाण है। राणा हमीर को वीर राजा कहाँ, किस किस में कहा गया है, आपको बताना है। इन्होंने अन्नपूर्णा माता मंदिर का निर्माण भी करवाया था, तो आपको बताना है वीर राजा किस में कहा गया है। तो इन्हें रसिक प्रिया में वीर राजा कहा गया है। रसिक प्रिया में वीर राजा कहा गया है। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति में विषम घाटी पंचानन विकट परिस्थितियों में शेर के समान बताया गया है। उत्तर स हो जाएगा रसिक प्रिया। अगला है, एकलिंग महात्म्य का प्रथम अध्याय जिसकी रचना स्वयं कुंभा ने की थी, क्या कहलाता है? एकलिंग महात्म्य का प्रथम भाग महाराणा कुंभा ने राजवर्णन नाम से लिखा था। इंपोर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। एकलिंग महात्म्य कान्हा व्यास की रचना है। प्रथम भाग राजवर्णन नाम से स्वयं महाराणा कुंभा ने लिखा था, ध्यान रखना है। उत्तर स। अगला है, कुशाल माता का भव्य मंदिर जिसका निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया था, कहाँ स्थित है? चौदह सौ सत्तावन में बदनौर विजय पश्चात महाराणा कुंभा ने बदनौर भीलवाड़ा में कुशाल माता मंदिर का निर्माण करवाया था। उत्तर स हो जाएगा बदनौर में। अगला है, शाहजहां ने राज सिंह द्वारा चित्तौड़ दुर्ग में करवाए जा रहे निर्माण को तोड़ने के लिए किसे भेजा था? शाहजहां अजमेर आया हुआ था। सबसे पहले जांच के लिए भेजता है अब्दाल बेग को, बोलता है देख कर आ कि दुर्ग की मरम्मत करवाई जा रही है क्या। अब्दाल बेग बोलता है कि दुर्ग की मरम्मत करवाई जा रही है। तब शाहजहां यहाँ पर सादुल्ला खां वजीर को तीस हजार की सेना के साथ भेजता है। तो उत्तर ए हो जाएगा सादुल्ला खां।
अगला है गोसुंडी की बावड़ी का निर्माण किसने करवाया? गोसुंडी की बावड़ी का निर्माण किसने करवाया? रायमल की रानी थी श्रृंगार देवी। श्रृंगार देवी ने चित्तौड़गढ़ में गोसुंडी की बावड़ी का निर्माण करवाया। ये भी काफी बार रिपीट हुआ हुआ प्रश्न है। उत्तर ए हो जाएगा। अगला है उदा दाड़िमपुर के युद्ध में किससे पराजित हुआ? उदा, जिसे मेवाड़ का प्रथम पितृहंता कहा जाता है, जिसने महाराणा कुंभा की हत्या की थी, तो ये किससे पराजित हुआ था? ये अपने बड़े भाई रायमल से पराजित हुआ था। उत्तर से हो जाएगा रायमल से। अगला है महाराणा प्रताप की आठ खंभों की छतरी कहाँ है? ये जो आपको दिख रही है ये महाराणा प्रताप की आठ खंभों की छतरी बनी हुई है। ये कहाँ बनी हुई है? तो ये बाडोली गांव में इनकी आठ खंभों की छतरी बनी हुई है। उत्तर द हो जाएगा बाडोली गांव। अगला है चेतक की छतरी कहाँ है? चेतक की छतरी कहाँ है? महाराणा प्रताप का घोड़ा चेतक, इसकी छतरी कहाँ है? तो बलीचा गांव राजसमंद में चेतक की छतरी बनी हुई है, बलीचा गांव राजसमंद। अगला है डॉक्टर उपेंद्र नाथ डे ने विजय स्तंभ को बताया है। विजय स्तंभ कहाँ है? चित्तौड़गढ़ में है। उपेंद्र नाथ डे ने इसे क्या बताया है? पहला ऑप्शन है रोम के टार्जन के समान। रोम के टार्जन के समान फर्ग्यूसन ने बताया है। फर्ग्यूसन ने इसे रोम के टार्जन के समान कहा है। भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश, भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश डॉक्टर गार्टज ने कहा है। विष्णु स्तंभ, विष्णु स्तंभ या विष्णु ध्वज उपेंद्र नाथ डे ने कहा था। तो इसका उत्तर हो जाएगा स, विष्णु स्तंभ या विष्णु ध्वज। कर्नल जेम्स टोड ने इसे कुतुब मीनार से भी श्रेष्ठ मीनार कहा था। ये भी आपको ध्यान रखना है। कर्नल जेम्स टोड ने विजय स्तंभ को कुतुब मीनार से भी श्रेष्ठ मीनार कहा था। अगला है निम्न में से हल्दी घाटी युद्ध के बारे में कौन सा सही नहीं है? हल्दी घाटी के युद्ध को अबुल फजल ने खमनोर का युद्ध कहा, सही है। बदायूनी ने इसे गोगुंदा का युद्ध कहा, यह भी सही है। कर्नल जेम्स टोड ने इसे मेवाड़ का मैराथन कहा, यह गलत है। कर्नल जेम्स टोड ने इसे मेवाड़ की थर्मोपल्ली कहा था। मेवाड़ का मैराथन तो दिवेर के युद्ध को कहा था। तो आपको ध्यान रखना है, उत्तर सही हो जाएगा। अगला है पंद्रह सौ सड़सठ में अकबर के चित्तौड़ आक्रमण के समय उदय सिंह ने चित्तौड़ किले का भार किस पर छोड़ा? जब अकबर आक्रमण करता है तो उदय सिंह गिरवा के क्षेत्र में चले जाते हैं। गिरवा क्या है? उदयपुर का चारों तरफ पहाड़ियों से घिरा हुआ क्षेत्र गिरवा कहलाता है। चित्तौड़ के दुर्ग का भार ये जयमल और फत्ता को छोड़कर चले जाते हैं। भार ये जयमल और फत्ता को सौंपकर वहां से चले जाते हैं। तो उत्तर द हो जाएगा जयमल व फत्ता।
अगला है, महाराणा भीम सिंह के समय उदयपुर का पॉलिटिकल एजेंट किसे नियुक्त किया गया? महाराणा भीम सिंह, भीम सिंह कृष्णा कुमारी विवाद इस नाम से इनको जाना जाता है। 1818 में जब संधि हो जाती है तो पॉलिटिकल एजेंट बनकर राजस्थान के इतिहास के पिता कर्नल जेम्स टोड आते हैं। कर्नल जेम्स टोड जिन्हें राजस्थान के इतिहास का पिता भी कहते हैं। उत्तर से हो जाएगा इसका। अगला है, प्रथम बार हल्दी घाटी के युद्ध शब्द का प्रयोग किसने किया था? पहली बार हल्दी घाटी का युद्ध इस शब्द का प्रयोग किसने किया था? राजस्थान के इतिहास के पिता कर्नल जेम्स टोड ने किया था। उत्तर ए हो जाएगा। अगला है, हल्दी घाटी के युद्ध का आंखों देखा वृत्तांत किसने लिखा है? इसका मतलब ये है कि ये इतिहासकार हैं वो हल्दी घाटी के युद्ध में मौजूद थे, उन्होंने इस युद्ध का आंखों देखा हाल लिखा है। हम बात कर रहे हैं बदायूनी की। बदायूनी ने अपनी पुस्तक मुंतखब उत तवारीख में हल्दी घाटी के युद्ध का आंखों देखा हाल लिखा है। उत्तर ब होगा। अगला है, अकबर ने नवंबर 1576 में उदयपुर जीत कर उसका नाम रखा। हल्दी घाटी युद्ध के पश्चात अकबर स्वयं उदयपुर आता है और इसका नाम मुहम्मदाबाद रखता है। मुहम्मदाबाद इसका नाम रखता है। अगला है, आवल बावल की संधि कुंभा एवं जोधा के मध्य कब हुई थी? मारवाड़ और मेवाड़ इनकी सीमाओं का निर्धारण करने के लिए चौदह सौ तिरपन ईस्वी में आवल बावल की संधि हुई थी। हंसाबाई की मध्यस्थता से यह संधि होती है। तो उत्तर द हो जाएगा चौदह सौ तिरपन ईस्वी। अगला है, अबुल फजल के अनुसार संधि वार्ता के लिए महाराणा प्रताप एवं मानसिंह की भेंट कहाँ हुई थी? संधि के लिए हल्दी घाटी युद्ध से पहले की बात है, तो इनकी भेंट कहाँ हुई थी? अबुल फजल के अनुसार कहाँ हुई थी? तो अबुल फजल के अनुसार इनकी भेंट गोगुंदा में हुई थी। गोपीनाथ शर्मा भी इनकी भेंट गोगुंदा में ही मानते हैं और गोगुंदा ही इसका सही आंसर होगा। उत्तर द हो जाएगा गोगुंदा में। वैसे कर्नल जेम्स टोड की हम बात करें तो कर्नल जेम्स टोड लिखते हैं कि इनकी मुलाकात उदय सागर झील पर हुई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला है, मेवाड़ की किस राजकुमारी को अमीर खां पिंडारी के कहने पर महाराणा भीम सिंह ने जहर दे दिया था? अमीर खां पिंडारी के कहने पर महाराणा भीम सिंह ने कृष्णा कुमारी को जहर दे दिया था। भीम सिंह कृष्णा कुमारी विवाद से इसे जाना जाता है। मेवाड़ के इतिहास में ये सारा सब कुछ मैंने बहुत अच्छे से करवाया हुआ है, अगर आपने अभी तक नहीं देखे तो उनको अच्छे से देखें। मेवाड़ के इतिहास में आप कहीं नहीं अटकोगे। उत्तर सही हो जाएगा। अगला है, रक्त तलाई नामक स्थान कहाँ स्थित है? रक्त तलाई नामक स्थान कहाँ स्थित है? हल्दी घाटी कहाँ स्थित है? हल्दी घाटी राजसमंद में स्थित है। रक्त तलाई भी राजसमंद में स्थित है। उत्तर ब हो जाएगा।
अगला है, खानवा के युद्ध में महाराणा सांगा की सेना में कौन शामिल नहीं था? खानवा के युद्ध में महाराणा सांगा की सेना में जो शामिल नहीं था उसका नाम बताना है। महमूद लोदी, महमूद लोदी तो शामिल था। हसन खां मेवाती, एकमात्र मुस्लिम सेनापति हसन खां मेवाती ही था। हाकिम खां सूरी पठान, हाकिम खां सूरी पठान शामिल नहीं था। ये तो महाराणा प्रताप की सेना का एकमात्र मुस्लिम सेनापति था जो शेर शाह सूरी के वंश से आया था। उत्तर से हो जाएगा। बाकी मालदेव राठौड़ भी इसमें शामिल था। अगला है, श्रृंगार चवरी मंदिर किस जिले में स्थित है जिसे महाराणा कुंभा ने बनवाया? श्रृंगार चवरी मंदिर किसने बनाया? कुंभा ने बनाया। ये कहाँ स्थित है? तो ये चित्तौड़गढ़ में स्थित है। उत्तर ए हो जाएगा चित्तौड़गढ़। अगला है, मेवाड़ के किस महाराणा ने बूंदी का नकली किला मिट्टी का बनवाकर जीता था? इनके पिता थे क्षेत्र सिंह या खेता, वो बूंदी नहीं जीत पाते। अंत में इनका पुत्र राणा लाखा बूंदी का नकली दुर्ग बनाकर अर्थात मिट्टी का दुर्ग बनाकर इसे जीतता है। उत्तर ब हो जाएगा राणा लाखा। अगला है, ढेबर झील का निर्माण किस गुहिल वंशीय शासक ने करवाया था? पहली बात तो ये, अगर आपको यही नहीं पता कि जयसमंद झील को ही ढेबर झील कहा जाता है तो आपका आंसर सही नहीं होगा। तो जयसमंद झील को ही हम ढेबर झील कहते हैं। इस झील में जो पानी आता है वो ढेबर दर्रे से होकर आता है, इसलिए जयसमंद झील को ढेबर झील के नाम से जाना जाता है। इसका निर्माण महाराणा जयसिंह ने करवाया था। उत्तर से हो जाएगा। अगला है, तेज सिंह की रानी जैतल देवी ने चित्तौड़ में किस मंदिर का निर्माण करवाया था? तेज सिंह की रानी है जैतल देवी। जैतल देवी ने चित्तौड़ में श्यामा पार्श्वनाथ मंदिर का निर्माण करवाया था। श्यामा पार्श्वनाथ मंदिर का निर्माण करवाया था। उत्तर ब। अगला है, मेवाड़ के उन तीन शासकों के नाम बताइए जो अकबर के समकालीन थे। हमें पता है अकबर के समकालीन महाराणा प्रताप तो थे, महाराणा प्रताप थे, महाराणा प्रताप के पिता थे और महाराणा प्रताप का पुत्र था। तो महाराणा प्रताप, इनके पिता उदय सिंह और इनका पुत्र अमर सिंह प्रथम। तो इसका उत्तर सही हो जाएगा उदय सिंह, महाराणा प्रताप और अमर सिंह। अगला है, वह युद्ध जिसे हल्दी घाटी के युद्ध के बाद महाराणा प्रताप की विजय का पुनः श्री गणेश माना जाता है। हल्दी घाटी युद्ध के बाद हम बात कर रहे हैं दिवेर के युद्ध की, जिसे कर्नल जेम्स टोड ने मेवाड़ का मैराथन कहा था। दिवेर का युद्ध, उत्तर ब। अगला है, मेवाड़ का वह कौन सा शासक था जिसने औरंगजेब द्वारा 2 अप्रैल सोलह सौ उनसठ को लगाए गए जजिया कर का विरोध किया था, जजिया कर दिया भी नहीं था? कौन से शासक थे? ये महाराणा राज सिंह थे जिन्होंने जजिया कर का विरोध किया था, जजिया कर नहीं दिया था। औरंगजेब ने 2 अप्रैल सोलह सौ उन्यासी को जजिया कर लगाया था। उत्तर से हो जाएगा महाराणा राज सिंह। अगला है, मेवाड़ का प्रथम शासक जिसने 1818 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी से अधीनस्थ सहयोग की संधि की थी।
मेवाड़ के कौन से शासक थे? 1818 में संधि की थी। इस वीडियो में भी मैंने आपको बताया था। हम बात कर रहे हैं महाराणा भीम सिंह के बारे में। इस संधि के बाद में political agent colonel James Tod भी उदयपुर आते हैं। उत्तर ब हो जाएगा। अगला है, कुंभा ने चौदह सौ सत्तावन ईस्वी के कौन से युद्ध में मालवा के महमूद खिलजी को पराजित किया था? इस विजय के पश्चात कुशाल माता मंदिर भी बनाया था इन्होंने। तो हम बात कर रहे हैं बदनौर का युद्ध, उत्तर ब। अगला है, महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था, कहाँ हुआ था? महाराणा प्रताप का जन्म 9 मई 1540 ईस्वी को ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को कुंभलगढ़ कटार के बादल महल की जूनी कचहरी में हुआ था। 9 मई 1540 ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया कुंभलगढ़ कटारगढ़ के बादल महल की जूनी कचहरी। उत्तर ए हो जाएगा। अगला है, उदयपुर के मुकुटमणि कहे जाने वाले सज्जनगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? उदयपुर का मुकुटमणि कह दो या मेवाड़ की मुकुटमणि कह दो, इसका निर्माण महाराणा सज्जन सिंह ने करवाया था। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। अगला है, प्रसिद्ध बिजोलिया किसान आंदोलन की शुरुआत मेवाड़ के कौन से शासक के समय हुई थी? बिजोलिया किसान आंदोलन की शुरुआत हुई, बेंगू किसान आंदोलन, मेवाड़ का प्रजामंडल आंदोलन की बात कर लो या आप राजस्थान के एकीकरण की बात कर लो, इन सभी में मेवाड़ के शासक भूपाल सिंह जी थे। उत्तर से हो जाएगा, उत्तर ए होगा इसका, भूपाल सिंह जी। अगला है, कविराज श्यामलदास को केसर ए हिंद की उपाधि किसने दी थी? वीर विनोद के लेखक कविराज श्यामलदास, जो सज्जन सिंह के दरबारी कवि थे, इन्हें केसर ए हिंद की उपाधि कर्नल इम्पी ने दी थी। उत्तर स कर्नल इम्पी। अगला है, निम्न में से किसका निर्माण मोकल ने नहीं करवाया? समिधेश्वर मंदिर, इसका निर्माण करवाया था। द्वारिका नाथ मंदिर, इसका भी करवाया था। एकलिंग जी के मंदिर का परकोटा, एकलिंग जी के मंदिर का निर्माण बप्पा रावल ने करवाया था। इसके चारों तरफ परकोटा मोकल ने करवाया था। कुशाल माता का मंदिर, कुशाल माता का मंदिर बदनौर भीलवाड़ा में है, इसका निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया था। तो उत्तर द हो जाएगा इसका। अगला है, कलानिधि, द्वार दीपिका, उदार धोरणी किसकी कृतियां हैं? मंडन का पुत्र है गोविंद। गोविंद ने तीन रचनाएं की हैं, द्वार दीपिका, उद्धार धोरणी, कलानिधि। मैंने एक ट्रिक भी बताई थी आपको कि गोविंदा है, गोविंदा के द्वार पर दीपिका आ जाती है तो गोविंदा का उद्धार हो जाता है और दीपिका कलाएं दिखाती है, तो द्वार दीपिका, उद्धार धोरणी, कलानिधि, इस तरह से इसको याद कर लेना। उत्तर ब होगा इसका। अगला है, महाराणा फतेह सिंह को दिल्ली दरबार में जाने से रोकने के लिए चेतावनी रा चुंगटिया नामक तेरह सोरठों की रचना किसने की थी?
महाराणा फतेह सिंह जी को दिल्ली दरबार में बुलाया जाता है, जाने के लिए तैयार भी हो जाते हैं। जब इस बात का पता क्रांतिकारी केसरी सिंह बारहठ को लगता है तो ये तेरह सोरठे लिखते हैं, जिन्हें हम चेतावनी रा चुंगटिया नाम से जानते हैं। उत्तर ए हो जाएगा केसरी सिंह बारहठ। अंतिम प्रश्न है, महाराणा स्वरूप सिंह के साथ इनकी कौन सी पासवान सती हो गई थी? 15 अगस्त 1861 को महाराणा स्वरूप सिंह सती प्रथा पर रोक लगा देते हैं। जब इनकी मृत्यु होती है तो इनकी पासवान एंजाबाई सती होती है, जो मेवाड़ के शासनकाल में सती का अंतिम प्रमाण था। दोस्तों, ये महाराणा स्वरूप सिंह वही हैं जिन्होंने विजय स्तंभ की नौवीं मंजिल पर बिजली गिर जाने के बाद उसका पुनर्निर्माण करवाया था। ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये मेवाड़ इतिहास के टॉप पचास प्रश्न हो गए। जो जो एक्स्ट्रा फैक्ट बताए हैं उनको भी अच्छे से नोट डाउन करो, अच्छे से तैयार करो। अगर एक बार में याद नहीं होता तो एक बार वापस वीडियो रिपीट कर लो ताकि अच्छे से याद हो जाए। इन क्वेश्चंस की पीडीएफ आपको Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर लें, अच्छे से वापस इनको देख लें। Denil Classes की ऐप से संपूर्ण राजस्थान जीके की टेस्ट सीरीज आज ही परचेज कर लें। 15 अगस्त को रात को 12 बजे से पहले पहले परचेज कर लें ताकि आपको ऑफर में मिल जाए। वीडियो जितना हो सके शेयर करें, वीडियो लाइक करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.